Hello guys, this is doctor Sunil. तो आज हम बात करने वाले हैं कोरोना के अंदर मोस्ट कॉमनली डेंटल प्रॉब्लम जो बहुत ही डेंजरस है उसके बारे में, और इस प्रॉब्लम का नाम है mucormycosis. तो चलिए इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। तो गाइस, जो mucormycosis condition है ये एक टाइप का अपॉर्चुनिस्टिक फंजाई है जो कि डायबिटिक पेशेंट के अंदर मोस्ट कॉमनली हमें देखने को मिलता था, और ये जो है काफ़ी रेयर condition है जो सिर्फ डायबिटिक पेशेंट्स के अंदर ही हुआ करती थी, लेकिन अभी के टाइम में ये condition काफ़ी नॉर्मल हो गई है और COVID पेशेंट्स के अंदर ही हमें काफ़ी ज़्यादा फ्रीक्वेंटली देखने को मिल रही है। तो इस पेशेंट, इस condition के अंदर जो पेशेंट है वो क्या कंप्लेन करता है? तो सबसे पहले जो पेशेंट कंप्लेन करता है उसको most of the time maxilla के अंदर जो पोस्टीरियर टीथ है उसके अंदर पेन होता है, और ये पेन जो होता है ये काफ़ी सीवियर होता है, अचानक से होता है। पेशेंट जब क्लिनिक पर आता है, अगर आप उसके क्लिनिकल सिम्टम्स को देखेंगे तो वहाँ हो सकता है आपको केरीज ना मिले, आपको हो सकता है पेशेंट का ओरल हाइजीन अच्छा दिखे, वो अपना ओरल हाइजीन अच्छे से मेंटेन करता हो, लेकिन वहाँ पर आपको पस डिस्चार्ज देखने को मिलेगा जिंजाइवा के अंदर से। तो अचानक ऐसा क्या हो रहा है इस condition के अंदर? एक्चुअली क्या हो रहा है कि आ, ऐसा कहा जा रहा है कि जो COVID के पेशेंट्स होते हैं उसके अंदर उनको स्टेरॉइड्स दिया जा रहा है ठीक करने के लिए। तो स्टेरॉइड क्या करता है कि ब्लड के जो ग्लूकोज लेवल होता है उसको इम्बैलेंस कर देता है, जिसकी वजह से इस अपॉर्चुनिस्टिक फंजाई को ग्रो करने के लिए अच्छा एनवायरनमेंट मिल जाता है। साथ ही आपको पता है कि COVID पेशेंट्स की जो इम्यूनिटी है वो काफ़ी डाउन हो जाती है, जिसकी वजह से काफ़ी सारे अदर इन्फेक्शंस या सेकेंडरी इन्फेक्शंस उनको होने लग जाते हैं। अब क्लिनिकल फीचर्स के अंदर जैसा कि मैंने बताया आपको वहाँ पर डिस्चार्ज देखने को मिलेगा, वहाँ पर आपको स्यूडो मेम्ब्रेन भी देखने को मिल सकती है जो ग्रेइश ब्राउन कलर की हो सकती है। आ, आपको पैलेटल साइड में भी पस डिस्चार्ज देखने को मिल सकता है। पेशेंट की सिर्फ एक ही कंप्लेन होगी कि उसको अचानक से उसके दांत में दर्द होने लग गया और उसका पस डिस्चार्ज स्टार्ट हो गया, और कुछ condition में कान से या फिर नाक से भी पस डिस्चार्ज देखने को मिल रहा है। अब यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन इसका जो complication है वो क्या है? इसका जो complication है वो काफ़ी डेंजरस है। वो ये है कि अगर ये फंजाई ग्रो करता हुआ ऑर्बिटल फ्लोर तक पहुँच जाता है तो हो सकता है कि पेशेंट ब्लाइंड हो जाए या उसके विजन में ब्लर, उसका जो विजन है वो ब्लर हो जाए। अब अगर इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो इसका कोई भी डेफिनेटिव ट्रीटमेंट नहीं है।
डॉक्टर्स का ये कहना है कि अफेक्टेड टिश्यू जो होता है उसको हटाना ही इसका एकमात्र क्योर है। यानी कि अगर आपका टूथ अफेक्टेड है तो उसको हटाना पड़ेगा, जिंजाइवा अफेक्टेड है तो उसको हटाना पड़ेगा, अगर मैक्सिलरी बोन का कोई पार्ट अफेक्टेड है तो उसको हटाना पड़ेगा, इवन अगर ऑर्बिट यानी कि आँख भी अफेक्टेड है तो उसे भी हटाना पड़ सकता है। तो इसका ये काफ़ी डेंजरस कॉम्प्लिकेशन है और इसका क्योर थोड़ा सा मुश्किल है और इसका जो क्योर है वो भी डेफिनेटिव नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि उस एरिया या उस पार्ट को हटा देने से वो फंजाई ठीक हो जाए, हो सकता है वो दोबारा भी हो जाए अगर उसके स्पोर्स वहाँ पर रह जाते हैं या फिर पेशेंट की इम्यूनिटी लगातार डाउन रहती है तो हो सकता है उस condition में भी ये दोबारा हो जाए। तो यहाँ पर ध्यान रखने की बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर आपके नोन में कोई COVID पेशेंट है तो उसको कहिए कि वो अपना ओरल हाइजीन मेंटेन रखे, ठीक है। तो उसकी वजह से हो सकता है कि वो अपॉर्चुनिस्टिक फंजाई वहाँ ग्रो ना करे। आ, ये जो condition है एल्डर लोगों में देखने को मिल रही है जिनकी एज ज़्यादा है और जिनके अंदर डायबिटीज़ है उनके अंदर भी ये ज़्यादा कॉमनली देखने को मिल रही है, क्योंकि ये पहले भी ये डायबिटिक पेशेंट्स के अंदर ही हुआ करती थी, लेकिन कोरोना के बाद जो डायबिटिक पेशेंट है वो ज़्यादा ख़तरे में है, तो इस वजह से उनके अंदर ये condition देखने को मिल रही है। और आपके क्लिनिक्स के ऊपर भी लगातार शायद आपको अब ये बहुत ही कॉमनली देखने को मिलेगी ये condition कि पेशेंट आएगा, सिर्फ एक ही चीज़ कहेगा कि डॉक्टर साहब दांत में दर्द है ऊपर वाले में और पस निकल रहा है। आप देखोगे कई बार आपको समझ में भी नहीं आएगा, आप रेडियोग्राफ लोगे तो रेडियोग्राफ में भी दांत बिल्कुल क्लियर होगा, कोई डिके पोर्शन नहीं होगा, कोई कैरीज नहीं होगी, लेकिन फिर भी पस डिस्चार्ज हो रहा होगा। इस केस के लिए आप उसको इन्वेस्टिगेट भी करवा सकते हैं, या एक आप सीटी स्कैन करवा सकते हैं, आप उस एरिया या उस एक क्वाड्रेंट का सीबीसीटी भी करवा सकते हैं। और अगर आपको ये लगता है कि ये mucormycosis ही है तो आप अपने ईएनटी सर्जन से भी कंसल्ट कर सकते हैं, क्योंकि फिर इसको सर्जिकली ट्रीट ही करना पड़ेगा। इससे रिलेटेड मैं काफ़ी सारे जो भी आर्टिकल्स के लिंक हैं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके उन्हें पढ़ सकते हैं। इवन यहाँ पर इन आर्टिकल्स में कुछ डॉक्टर्स का तो ये भी कहना है कि ये काफ़ी ज़्यादा मात्रा में फैल रहा है, जितना शायद आज से पहले कभी नहीं फैला हो। तो mucormycosis एक फंगल इन्फेक्शन है और इसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं। तो कोशिश यही करिए कि जितने भी आपके पास केसेस आते हैं या फिर आपके नोन में जितने भी COVID पेशेंट्स हैं उनको आप ये कह सकते हैं कि वो अपना ओरल हाइजीन अच्छे से मेंटेन रखें ताकि ये अपॉर्चुनिस्टिक फंजाई ग्रो ना करे। तो I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। This is doctor Sunil signing off.